एक नए वीडियो में आप सभी का बहुत सुवावत है साथियू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्कूल सिक्चा वबाग के सिक्चकों की पदूनती के संबंद में बैदान सवा में की गए एक प्रिश्ण को लेकर जी यहां साथियू जिसकों लेकर स्कूल राज सिक्चा मंतरी ने अपना जवाब भी दिया है आप देख रहे हैं स्री सोहन लाल बालमी जी ने ये प्रिश्ण किया था क्या राज सिक्चा मंतरी स्कूल सिक्चा महदे ये बताने की किरपा करेंगी क्या बिवाग दुआरा राज सिक्षा सेवा में सामिल किये गए उच्छमादमिक सिक्षकों को राजपत्रित अधिकारी का दर्जा प्राप्त है यदि हाँ तो राजपत्रित अधिकारी बनने ये तू जारी किये गए आदिस की प्रिती उपलब्द कराएं मद्धिय प्रदेश में कारी रजपत्रित अधिकारी बनाया गया है ऐसे सिक्षकों की सूची उपलब्द कराएं अगर प्रतान नहीं किया गया तो इसका क्या गारान है इस पर जवाब दिया है राज्यमंत्री स्कूल सिक्षर श्री इंदर सिंग परमार जी ने जी नहीं सेस का प्रिश्णी उपस्तित नहीं होता सासन दौारा जारी राजपत्र जरांग 8 जुलाई 2018 की कंडिका 14 अनुसार उच्चमादनेक सिक्षकों को प्राचारी आयू स्कूल पर पदौनती का प्रापदा ने सथा बर्स 2016 से पदौनती पर प्रतिवंद है सेसांस का प्रिश्णों परस्तित नहीं होता यानि कि यदि इनका हम जवाब देखें तो जो का कॉलम में जो प्रिश्णी किया गया था कि क्या बिवाग दौरा राज सिक्षा सेवा में सामिल किये गए उच्चमादनेक सिक्षकों को राज पत्रत अधिकारी का दर्जा प्राप्त है तो यहां पर स्कूल सिक्षा मंत्री ने इसपस्ट किया है जी नहीं तो यह अपने आप में काफी बड़ा अपडेट है और यह जो सवाल है कही न कहीं सिक्षकों के लिए यह काफी बड़ी प्रती करिया मानी जा सकती है क्योंकि अब हम यह समझ सकते हैं कि जो उच्च मादनेक सिक्षक हैं जो की बवाग दोवारा राज सिक्षा सेवा में सामिल किये गए है यह जवाब की माने तो जो प्रिष्ण किया गया था उसके अनुसार उच्च मादनेक सिक्षकों को राज पत्रत अधिकारी का दर्जा प्राप्त नहीं है यहाँ पर नहीं में इस्कूल सिक्षा मंतरी जी ने अपना जवाब प्रिस्थत किया है साथ ही पदोर्नती के मामले में उन्होंने कहा है बरस 2016 से पदोर्नती पर बेन लगा हुआ है हाला कि उच्च मादनेक सिक्षकों को हाई स्कूल प्राचारी पर पदोर्नती दी जा सकेगी तो साथ ही यह था आज का मैद्पून अपडेट मिलती है किसी हैन अपडेट के साथ तब तक के लिए जय हैं जय वारस साथियो